तो हम लोग अभी तक काफ़ी कुछ पढ़ लिए हैं और उसी क्रम में आज आगे बढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? आ, कल हमने पढ़ा था सर्वांगसम और समरूप ना। चैप्टर नंबर सात आपका शुरू हो रहा है आ, लेकिन चैप्टर सात का भी आ, कुछ कंसेप्ट है जो कि आपको चैप्टर शुरू करने के पहले सीखना है, है ना? यही तो है ना चैप्टर सात, कक्षा नौ के एनसीईआरटी गणित में चैप्टर सात क्या है आपको पता है? ट्राइंगल है, त्रिभुज है। तो त्रिभुज का हमें क्या करना है? कॉन्सेप्ट पहले सीखना है। क्या करना है? कॉन्सेप्ट सीखना है। Class ninth NCERT math chapter सात। कल हम लोगों ने त्रिभुज पढ़ लिया था, त्रिभुज के प्रकार भी आपने देख लिया था, त्रिभुज में कांग्रुएंस कब होता है यानी सर्वांगसम कब होता है ये भी आपने पढ़ लिया था, समरूप कब होता है ये भी आपने पढ़ लिया था, और क्या क्या पढ़ा था आपने? पढ़ा था ना ये सब, सिमेट्री भी पढ़ लिया था। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे पता है आपको? ये मैं लेके आया हूँ आपके लिए। आज हम लोग पढ़ेंगे सीपीसीटी। सीपीसीटी का मतलब जानते हो? सीपीसीटी का मतलब होता है corresponding part of congruent triangle, यानी कि सर्वांगसम त्रिभुज के सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भाग। एक प्रकार से ये समझ लो कि सर्वांगसम त्रिभुज में कौन-कौन से भाग संगत होते हैं। संगत मतलब करस्पॉन्डिंग जिन्हें बोलते हैं इंग्लिश में। तो आज हम लोग ये पढ़ेंगे क्या, देखो इधर, यहाँ देखो हेडिंग डालो सीपीसीटी। चलो बच्चे आप लोग इसका फुल फॉर्म बताओ। किरण मौर्य आप बताइए, मोनू सिंह बताइए सीपीसीटी का फुल फॉर्म जल्दी फट से बताओ। मैं आ, आपका वीडियो थोड़ा एक फ़ोन में प्ले करता हूँ और मैं खुद देखूंगा कि कैसे दिख रहा है, कितना अच्छा दिख रहा है। चलो जल्दी से एनीवन कोई भी कमेंट करके बताए भाई, ऐसे मज़ा नहीं आएगा। मिस्टर मनोज अग्रहरी कुछ समझ समझ में आ रहा है? बस ऐसे देखे जा रहे हो। देखो इसका अभी अभी मैंने फुल फॉर्म बताया, corresponding part of congruent triangle ना, यही तो इसका मतलब होता है। ठीक है, चलो फिर हम लोग बढ़े आगे। आ, बिल्कुल नो प्रॉब्लम, गुड। चलिए आप देखो इधर साइड में इसका मैं स्पेलिंग भी लिख लूँ, आप लोग लिखो corresponding, F A corresponding Parts of congruent triangle लिखो, सी ओ एन जी आर। इधर तो काफी जगह है ना, लिख लो जल्दी, मैं कमेंट देख रहा हूँ सभी का भाई, कुछ लोगों के उत्तर नहीं आए अभी। Congruent, R U E N T triangle, T R I A N G L E, ठीक है। Corresponding part of congruent triangle यानी कि, अ, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भाग। अब ध्यान से देखो आप लोग भाई, इसमें बहुत कम कमेंट मुझे दिख रहे हैं, पता नहीं क्यों। प्रिंस पटेल जी आपका कमेंट आ रहा है। आ, भाई अंजलि साहू आप क्लास पे ध्यान दीजिए, पढ़ना नहीं भगा देंगे। चलो देखो ये ठीक है। अब देखो अगर दो त्रिभुज दिए गए हैं, इन्हीं की हम प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, ध्यान देना आप। दो त्रिभुज दिए गए हैं, ये ये क्या है, दो ट्रायंगल दिए गए हैं। अब इन्हें आप ध्यान से देखो भाई, बहुत ही प्यार से देखो ये क्या कह रहे हैं दोनों त्रिभुज। अंबुज यादव आपका कमेंट आ रहा है, अनुपम यादव आपका भी आ रहा है, चलो ठीक है। इन त्रिभुज के नाम हैं ए, वी और सी। दूसरा त्रिभुज का कोई नाम अलग रख लो, जैसे मान लो मैंने पी, क्यू और आर रख दिया। अब ध्यान दो आप लोग, बहुत ही ध्यान से समझो भाई। कमेंट आ रहा है आपका अंबुज यादव, ठीक है, कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम, चाहे जिसकी मोबाइल से कमेंट करो आप। चलो अब देखो क्या होगा, ध्यान देना। अगर ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, कॉन्ग्रुएंट बोलते हैं ना, त्रिभुज ए बी सी, यहाँ पर अगर मैं लिखूं सर्वांगसम का चिन्ह बना करके पी क्यू आर, देखो थोड़ा जगह कम है लेकिन मैंने बीच में लिख दिया, ठीक है। अगर ये दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, सर्वांगसम कब होंगे मैंने कल पढ़ाया है, जो बच्चे कल की क्लास नहीं देखे वो कमेंट करके बताएंगे, बाद में उनको वो भी भेज दिया जाएगा, ऊपर नंबर दिया गया उनको पिछली क्लास दिखा दिया जाएगा, प्लेलिस्ट में जाओ बच्चा देख लो। हाँ, तो कल जो पढ़े होंगे उनको समझ में आ गया होगा। चलिए, अगर ये दोनों त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है, तो क्या होता है, ये जो आपका सीपीसीटी का नियम कहता है बच्चा, क्या कहता है कि यदि कोई दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, क्या है, दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, तो पहले त्रिभुज की संगत भुजा दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा के बराबर होती है। संगत मतलब होता है करस्पॉन्डिंग साइड, मतलब संगत भुजा, ठीक है, समझ में आया ना। पहला रूल कहता है, इसमें दो रूल है एक प्रकार से, आप लोग लिख लो। रूल पहला, रूल पहला कहता है कि अगर कोई दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो पहले त्रिभुज की सभी संगत भुजाएं दूसरे त्रिभुज की सभी संगत भुजाओं के बराबर होती है। जैसे पहले त्रिभुज को मान लो हम ले लें ए सी, तो ए सी भुजा किसके बराबर होगी दूसरे में, कोई बताए कमेंट करके, कोई भी फटाफट कमेंट करके बताओ भाई। आ, सूरज यादव क्वालिटी चेंज कर लो बच्चा, क्वालिटी चेंज कर लो, 720 पिक्सल कर लो, एकदम मस्त दिखेगा। हमारे यहाँ एकदम मस्त दिख रहा है, फुल एचडी में दिख रहा है बाबू, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ये आपकी अपनी मुसीबत है। आप देखो मैं खुद देख रहा हूँ, ये कैमरा में कम सही आएगा वहाँ, लेकिन मैं खुद देख रहा हूँ, एकदम मस्त दिख रहा है। देखो बहुत से बच्चों ने जवाब दिया, धीरज, विजय ठाकुर, धर्मराज, ब्रिजकांत मिश्रा, कुमन प्रसाद, कुमन का नाम बड़ा अजीब सा है इसलिए मैं नहीं बोल पाता हूँ, कुमन इनका नाम है। चलो तो बच्चा एसी की जो करस्पॉन्डिंग साइड है, एसी की जो संगत भुजा है, ये जो जैसे ये इधर है वैसे ये इधर है, ये पी आर क्या है, पी आर, ठीक है। उसी तरह से ये एसी हो गया। अब ए बी, ए बी भुजा ये किसके बराबर होगी आप लोग बताओ। चलो जल्दी फटाफट सभी कमेंट करके बताओ भाई। आशीष, अनूप यादव, आशीष यादव, किरण मौर्य, छोटू, साक्षी मिश्रा, सभी बच्चे जवाब दो फटाफट। देखो इसमें इंक बह रही, इतना ज़्यादा सही भर दिया है, आ, सब मिस्टेक हो जा रहा है यार, गड़बड़ हो जा रहा है सब, ये बैठ नहीं रहा ना। चलो चलो रेडी हो जाओ, रेडी हो जाओ। देखो कुल मिला के मतलब यही है, कहने का मतलब ये है कि जो सीपीसीटी का पहला नियम है उसमें ये कहता है कि अगर कोई भी दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, कोई भी दो त्रिभुज आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं, तो उन त्रिभुज की जो करस्पॉन्डिंग एंगल हैं वो आपस में सभी इक्वल होंगे। क्या होंगे? आपस में इक्वल होंगे। ये सब अगर आप पढ़े रहोगे, आगे मैथमेटिक्स के अभी क्वेश्चन आएंगे एक्सरसाइज 7.1, 7.2, 7.3 में, अगर आपको ये रूल नहीं पता रहेगा तो दिमाग में पल्ले नहीं पड़ेगा, देखोगे लेकिन कुछ समझ में आएगा नहीं बच्चा, हाँ बुझाएगा नहीं, याद रखना। चलो तो ये मैंने लिखा ए बी, ए बी की संगत भुजा पी क्यू है, क्या है? P Q. एक भुजा बच रही बी सी, बी सी की करस्पॉन्डिंग साइड दूसरे वाले में क्यू आर है, या फिर इसे आर क्यू भी लिख सकते हो, ठीक है। विजय ठाकुर आ रहा समझ में भैया? आ रहा ना, एकदम मस्त आ रहा है ना, बिल्कुल अच्छा दिख भी रहा है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। चलो नोट करो इसको, इतना लिख लो, ये पहला नियम हो गया, ये पहला नियम हो गया। मैं सामने से कुछ सेकंड के लिए हट रहा हूँ, जो बच्चे इसे PVRstudy ऐप में देख रहे हैं वो ध्यान दें, क्लास को भाई रेगुलर देखो, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। और जो छात्र इसको PVRstudy ऐप में अगर क्लास लिए हैं ना, तो उनको तो फिर कुछ बात ही अलग है, उनको तो इकट्ठा कोर्स मिल गया होगा, ढेर सारी क्लासें एक साथ मिल जाती हैं, उन्हें तो कुछ करना ही नहीं होता है अगर आप PVRstudy ऐप में लिए तो, ठीक है। चलो हो गया तो आगे बढ़ते हैं। दूसरा नियम क्या कहता है कि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण आपस में बराबर होते हैं, ये याद रखना। मतलब दो कैंग्रुएंस अगर ट्रायंगल हैं तो उनके जो संगत कोण, मतलब क्या बोलते हैं उन्हें, संगत कोण मीन्स जानते हो, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं। वो अखिलेश, वो चार्जिंग में लगा दो तो बैटरी, ठीक है। चलो देखो अब दूसरा, यार ये तो मिटाना नहीं था, चलो मैं मिटा दे रहा हूँ, ठीक है जाने दो। अब रूल सेकंड देखो, सेकंड रूल देखो, इसको मैंने मिटा दिया, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था, फिलहाल मैं फिर से बना दे रहा हूँ। देखो ये यही तो था ना, ये यही तो था कि और कुछ था, यही था ना। मैंने यहाँ पे ये लिखा था कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज पी क्यू आर के। जी बिल्कुल, सबका कमेंट मुझे दिख रहा है, हिमांशु जी दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है आपका कमेंट, किरण मौर्य आपका भी दिख रहा है, ठीक है, करस्पॉन्डिंग एंगल बिल्कुल। तो रूल दूसरा क्या कहता है, ये सीपीसीटी से मैंने रूल डाल दिया आपको समझने के लिए, बाकी ऐसा कोई रूल नहीं होता है, जैसे आप समझ जाओ। इसका रूल सेकंड ये कहता है सीपीसीटी से ही कि किन्हीं दो संगत त्रिभुजों में, जैसे ये संगत, ओ सॉरी संगत नहीं सर्वांगसम, किन्हीं दो सर्वांगसम त्रिभुज में उनके संगत कोण आपस में बराबर होते हैं, मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल आपस में इक्वल होते हैं। जैसे मान लो ये कोण बी है, चलो बताओ कोण बी, त्रिभुज एबीसी से कोण बी जो है वो त्रिभुज पी क्यू आर के कौन से ऐसे कोण के संगत है बताओ। या मैं ऐसे पूछूं कि कोण बी का एंगल बी का करस्पॉन्डिंग एंगल बताओ। चलो सबसे पहले कौन बताएगा? किरण मौर्य, विजय ठाकुर, प्रिंस पटेल, छोटू और ब्रिजकांत और कोई, बस इतना ही। बाकी तुम लोग भैया क्या यहाँ मूवी देखने आए हो, दर्शन करने आए हो हमारा का? सब लोग बोला करो ना यार, कमेंट किया करो। रोहित जी बहुत अच्छे, वेरी गुड। आयुष, दिनेश, आशीष, विकास, सभी बच्चे उत्तर दिया करो, मजा नहीं आती फिर लाइव नहीं पढ़ाएंगे, याद रखना। और दूसरी बात, ये 20-30 बच्चे जोड़ोगे तो क्लास नहीं चलेगी ज़्यादा दिन भैया, कम से कम 50 बच्चे लाओ ना यार, 50 से ज़्यादा होने चाहिए। आप लोग अपने साथी लोग को लाते का नहीं क्लास में, और डेली 7 बजे होती क्लास, केवल संडे को नहीं होती बस। चलो देखो कोण बी यानी जो एंगल बी है भाई, ये भी ऐसे त्रिभुज है, इसकी जैसे जो इसकी जगह पे है, यानी ये कोण क्यू, ये इसका क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, संगत कोण है, ठीक। अब कोण ए, कोण ए यानी एंगल ए का करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होगा बच्चा? चलो बताओ बेटा जल्दी से देखते हैं कौन सबसे पहले बताता है। अभिषेक तिवारी, सरिता यादव जी भैया आप अपना नाम से ही कमेंट करो, ठीक है, कोई बात नहीं। देखिए इसमें सबसे पहले जवाब दिया है भैया प्रिंस पटेल, छोटू जी दूसरे नंबर पे हैं, विजय ठाकुर, किरण मौर्य, आशीष, दुर्गेश, अभिषेक सभी बता रहे हैं कोण पी, यानी ये एंगल ए का जो करस्पॉन्डिंग एंगल है पी है। उसी तरह से एंगल सी, ये एंगल आर के इक्वल होगा। यही था सीपीसीटी का दोनों रूल। पहला रूल था कि अगर कोई दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है, देखो मैं इधर से खड़ा होता हूँ तब भी छप जाता है, इसलिए मैं उधर चला जाता हूँ पीछे, तो आप लोग कहते होगे पता नहीं कहाँ छुपा गए, इसलिए मैं सामने से खाली करता हूँ कि आप इसको स्क्रीनशॉट लो या फिर लिखो। जमीर अंसारी, बिल्कुल मैं देख रहा हूँ आपका कमेंट, देख रहा हूँ बच्चा, ठीक है। चलो आप लोग बताना अगर कोई भी समस्या होगी तो। वैसे तो मस्त दिख रहा है, सही दिख रहा है ना? हम्म स्क्रीनशॉट ले लिया करो, मतलब मोबाइल का स्क्रीन कैप्चर कर लिया करो, लिखा मत करो, हो सकता है लिखने में ज़्यादा टाइम लगे, तो मोबाइल का स्क्रीन कैप्चर किया करो। अब हेडिंग डालो, देखो ये सारा कंसेप्ट सीख लोगे तो चैप्टर सात के जितने भी क्वेश्चन है 7.1, 7.2, 7.3, 7.4 सब कर ले जाओगे, चाहे आप यूपी बोर्ड से हो या सीबीएसई बोर्ड से हो, सब के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं इसलिए सब कुछ इंग्लिश हिंदी दोनों में पढ़ा रहा हूँ। अगर आप ध्यान से देखो तो मैं आपको दोनों लैंग्वेज में पढ़ा रहा हूँ, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ा रहा हूँ कि नहीं पढ़ा रहा हूँ ना। मैं हर एक वर्ड की इंग्लिश बताता हूँ अगर आप ध्यान दो तो, और हिंदी में भी बताता हूँ। तो अगर कोई भी बच्चा सीबीएसई बोर्ड से है, इंग्लिश मीडियम से, तो उसको भी कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो अब क्या है, आ, ये हो गया। अब हेडिंग डालो <clears throat> हिंदी इंग्लिश दोनों में। आ, हिंदी में लिखो त्रिभुज के गुण, हिंदी में लिखो त्रिभुज के गुण। अभी इंग्लिश में मैंने बोला था पहले ही, प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल, क्या लिखोगे? प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल। देखो त्रिभुज जो होते हैं इनके कुछ गुण होते हैं। गुण क्या है भैया? किरण मौर्य आप सीबीएसई से हैं? जी बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। मैंने सोचा था कि सीबीएसई वाले बच्चे इसमें होंगे और इसी वजह से ज़्यादा बच्चे देखते भी हैं। मतलब सीबीएसई वाले बच्चे थोड़ा सा जिम्मेदार होते हैं, मैं ऐसा मानता हूँ। यूपी बोर्ड वाले थोड़ा गधा टाइप के होते हैं, और मैं भी यूपी बोर्ड से ही हूँ, ठीक ना। तो ये मत सोचना कि मैं आप ही लोग को बोल रहा हूँ। चलो, इसीलिए क्लास टेंथ में देखो कम बच्चे आते हैं। त्रिभुज के गुण, त्रिभुज का पहला गुण क्या है? देखो ये सभी प्रकार के त्रिभुज की हम बात नहीं करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट त्रिभुज की बात करेंगे। लिखो पहला, आ, वो कौन सा त्रिभुज है यार? आइसोसेलेस ना, हाँ लिखो आइसोसेलेस का हिंदी में क्या बोलेंगे? जल्दी हेडिंग डालो भाई, मुझे ज़्यादा इंग्लिश नहीं आती, सिर्फ हिंदी आती है। आइसोसेलेस ट्रायंगल, T R I A N G L E, इसको हिंदी में बोलेंगे, अ, समद्विबाहु, समद्विबाहु। अब देखो समद्विबाहु त्रिभुज के कुछ गुण मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान दो। Two side are equal is called isosceles triangle. जी बिल्कुल Kiran Maurya ji, very good, correct है आपका जो स्टेटमेंट है, बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन इसमें हमें कुछ और पढ़ना है। हमें ये पढ़ना है कि किसी भी आइसोसेलेस ट्रायंगल में उसकी जो इक्वल साइड होती हैं, जो इक्वल साइड होती हैं, उन इक्वल साइड के जो अपोजिट एंगल होते हैं बेटा वो बराबर होते हैं। कुछ समझ में आया नहीं ना? अभी देखो पूरा आएगा। आ, ये तो मुझे मिटाना नहीं है। चलो हम इसको मान ले रहे हैं कि हमारा क्या है, ये, ये समद्विबाहु त्रिभुज है। हम इसको मान ले रहे हैं ये समद्विबाहु त्रिभुज है, ये दोनों भुजाएं आपस में बराबर हैं, A B equal A C, ठीक है। Let's triangle, A B C is a isosceles triangle, okay, ठीक है। जमीर अंसारी, बिल्कुल मैं हिंदी में ही बोल रहा हूँ भैया, ये तो एक आध वर्ड इंग्लिश बोलता हूँ, मुझे तो इंग्लिश आती भी नहीं है। अरे ये तो मैं ट्राई कर रहा हूँ इंग्लिश बोलने का बस। देखो समद्विबाहु त्रिभुज, अब देखो कैसे, ध्यान दो, बराबर भुजा के इसमें आ, लिख लो यार, चलो लिखो गुण एक, प्रॉपर्टी नंबर वन लिखो, प्रॉपर्टी नंबर वन लिखो, फटाफट लिखो। बराबर भुजा के विपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं। इंग्लिश वालों को मैं बोल दूंगा, हिंदी वालों को मैं लिखवा दे रहा हूं। बराबर भुजा के विपरीत बने दोनों कोण बराबर होते हैं। इंग्लिश में भी बोलूंगा, टेंशन मत लेना। लिखो बच्चा, थोड़ा फास्ट लिखो। देखो समझ लो बस, ये दोनों बराबर भुजा हैं, ये दोनों बराबर भुजा हैं, इनके जो विपरीत बने दोनों कोण होते हैं आपस में बराबर होते हैं। जैसे देखो ये भुजा एसी है, एसी के विपरीत यानी अपोजिट, अपोजिट मतलब सामने, तो जो ये भुजा एसी है इसके सामने कौन सा कोण है, ये इधर भी है ना, इधर भी है, और दूसरी भुजा ये ए, ए बी है, ए बी के सामने कौन सा कोण है बच्चा, सी है। यानी हम कह सकते हैं कि angle B equal angle C, ठीक है। इसको इंग्लिश में आप कैसे लिखोगे, angle opposite to equal side of an isosceles triangle are equal. देखो मुझे इंग्लिश में नहीं आती, लेकिन मैं इंग्लिश में भी लिखवाऊंगा आपको, हिंदी इंग्लिश दोनों लिखो आप, ठीक है। लिखो इंग्लिश में लिखो, angle opposite to equal sides of an isosceles triangle are equal. बाकी बच्चे समझ गए, सीबीएसई वाले खुद ही लिख लेंगे। मैंने आपको बता दिया कि जो ये साइड है एसी और ये एबी, एसी के जो अपोजिट एंगल है बी और एबी के जो अपोजिट एंगल है सी, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ये कॉन्सेप्ट याद रखना, अभी आगे जब क्वेश्चन हल करोगे तो आपको इसका यूज करना पड़ेगा बच्चा। अभी एक्सरसाइज हल होगा 7.1, 7.2, 7.3, तो ये कहानी वहाँ मैं नहीं सिखाऊँगा ऐसे कैसे हो गया, डायरेक्ट लिख दूँगा ये बराबर इतना बराबर इतना, तो फिर कहोगे कैसे हो गया, दिमाग लगाना पड़ेगा वहीं पे। इसलिए मैं पहले इसको बुझा रहा हूँ अच्छे से कि आप लोग को ये समझ में आ जाए, ठीक। ये पहला हो गया, ये पहला हो गया, ये गुण नंबर फर्स्ट था। अब यहाँ पे गुण नंबर सेकंड लिखो भैया, गुण मत लिखना, गुण लिखना। चलो आ, मैंने ऐसा लिख दिया ना कि सब ये इधर उधर हो गया। चलो सेकंड प्रॉपर्टी लिखिए आप लोग, प्रॉपर्टी नंबर सेकंड। जी बिल्कुल, किरण मौर्य ने डिस्क्राइब किया, very good. Angle opposite to equal side of isosceles triangle are equal, बिल्कुल वेरी गुड। चलिए ऐसे ही बच्चे तो चाहिए कि जो कुछ आगे भी खुद से भी तो करे ना। ये क्या है, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। दूसरी प्रॉपर्टी इसकी कहती है आ, कि जो भी साइड इक्वल होती है, जैसे ये आइसोसेलेस है, समद्विबाहु है, समद्विबाहु है ना, दूसरा जस्ट उसी का इन्वर्स होता है, इन्वर्स बोलते हैं ना, मतलब उल्टा होता है, जैसे अभी पढ़े उसी का उल्टा। तो इसमें आप गुण नंबर सेकंड में क्या लिखोगे, गुण नंबर सेकंड में हिंदी मीडियम वाला लिख लें, पहले समझ लो फिर लिखना। भुजा ए सी भुजा ए बी के बराबर है, भाई समद्विबाहु है तो दोनों बराबर होंगे आपस में, समद्विबाहु त्रिभुज है तो दो भुजाएँ आपस में बराबर होंगी, इसी को इंग्लिश में आइसोसेलेस ट्रायंगल कहा जाता है। तो भैया ऐसे त्रिभुज में क्या होता है ना, जो भुजाएँ बराबर होती हैं उनके सामने के जो कोण होते हैं, जैसे कोण बी, ठीक है, और ये भुजा ए बी बराबर है ए सी के बराबर है, तो ए बी के सामने का कोण सी, ठीक है, ये दोनों क्या होंगे आपस में बराबर होंगे, कोण बी इक्वल कोण सी, यानी angle A equal, sorry angle B equal angle C. जी बिल्कुल, आ, अभी किसी ने कमेंट किया, आ, साक्षी मिश्रा, बिल्कुल वेरी गुड। किरण मौर्य, बिल्कुल, यदि एंगल इक्वल है तो भुजा भी बराबर होगी। जी बिल्कुल, आपका भी कथन काफ़ी हद तक ठीक है, समझ में आया ना क्या बताया मैंने। लिखो यहाँ पे लिखो, किसी समद्विबाहु त्रिभुज में, हिंदी मीडियम वाले लिखो, मैं दो बार बोलूंगा, नहीं लिख पाओगे वीडियो रोक करके, वीडियो थोड़ा बैक करके फिर से लिखना, फिर मैं इंग्लिश में भी बोल दूंगा। लिखो, किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज में, किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होते हैं। किसी भी समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होते हैं। बस ये हो गया। इंग्लिश मीडियम वाले खुद ही लिख लेंगे, मैंने उनको समझा दिया कि भैया ए सी जो है वो ए बी के इक्वल है, तो जो ए बी का अपोजिट एंगल है सी और ए सी का अपोजिट एंगल है इसका बी, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ये दो प्रॉपर्टी है, बस हो गया। इसको कहीं पूछा नहीं जाएगा एग्जाम में, हो सकता है ये आपका आगे क्वेश्चन हल करोगे उसमें इसका यूज लगेगा। जैसे आप घर बनाते हो देखे हो ना, मकान बनते देखे हो ना, उसमें ईंट लगता है, सीमेंट लगता है, बालू लगता है, लोहा लगता है, मिस्त्री लगते हैं, मतलब जो लोग बनाते हैं उसको आदमी लोग लगते हैं ना, लेबर लोग। तो ये सारी चीज़ें पहले इकट्ठा करना पड़ता है तभी तो मकान बनता है ना। ऐसा तो है नहीं कि हमें मकान बनवाना है तो हम जाके वहाँ बैठ के मकान बनना शुरू हो गया, चीज़ें तो वहाँ इकट्ठा करेंगे ना। तो ऐसे हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग ये अभी मकान बनाने की तैयारी कर रहे हैं। Chapter 7 का मकान बनेगा जब 7.1 शुरू होगा, लेकिन ये चीज़ें जब तैयार रहेंगी तभी बनेगा, अगर ये तैयार नहीं रहेंगी तो नहीं बनेगा, ठीक ना। इसलिए इसको समझना ज़रूरी है। चलें फिर आगे, चलो ये आपके प्रॉपर्टी हो गए भैया। और वैसे इसमें अब ज़्यादा कुछ नहीं है, थोड़ा सा एक चीज़ और है वो भी मैं पढ़ा दे रहा हूँ। बराबर कोण की सामने की भुजा भी आपस में बराबर होती है, ये तो आप लोग सीख लिए हो। इंग्लिश मीडियम वाले जो नहीं लिखे वो लोग लिख लें इंग्लिश में भी। Side opposite to equal angles of triangle are equal, side opposite to equal angle of triangle are equal. इसमें एक लास्ट प्रॉपर्टी है वो भी आप लोग लिख लीजिए। किसी भी त्रिभुज में कौन सी असमानताएं होती हैं, ये इस प्रकार के त्रिभुज का नहीं है। रामफूल बच्चा सुबह 8 बजे चलेगा, सुबह 8 बजे मैं पढ़ा दूंगा, अभी तो यही चलेगा, बाद में चेंज होगा टाइम दिवाली बाद। आ, मैंने ट्राई कर लिया, कोई भी नहीं आता बाद में पढ़ने, ठीक है। 2 बजे ना आओ तुम लोग, ना तुम लोग पढ़ो भैया 8 बजे, इसलिए मैं कक्षा 10 वालों का ढील मिल कर दिया। कक्षा 9 वाले देखिए बड़ी ईमानदारी से पढ़ते हैं और ढेर सारे बच्चे जुड़ते भी हैं, और तुम लोग पता नहीं कहाँ चले जाते हो भाई। तो सुबह 8 बजे जिनको लाइव पढ़ना है पढ़ें, और जिनको कहीं और कोचिंग वोचिंग करना है वो लौट के आए तब पढ़ें, ठीक है। चलो आप लोग रिंग डालो, त्रिभुज की में असमानताएं, त्रिभुज में असमानताएं, inequalities of, sorry inequalities in a triangle लिखिए। त्रिभुज में असमानताएं, असमानताएं, जल्दी हेडिंग डालो आप लोग, फटाफट लिखो असमानताएं। देखो भाई हिंदी हो सकता है सही है गलत है कुछ नहीं पता है, इंग्लिश में सही सही लिख लो, लिखो फटाफट लिखो आप लोग।
I N E Q Q U A L I T I E S, inequalities in a triangle, in a triangle. शांति से बैठे रहो भाई आप लोग, हाँ ठीक है ना, हाँ डिस्टर्ब ना करो। चलो लिख लिए। The angle opposite to the longer side is larger. जी बिल्कुल सही कहा आपने, angle opposite to longer side is larger, बिल्कुल सही कमेंट किया आपने। देखिए कैसे, आ, जैसे अगर मैंने दो त्रिभुज बना लिया, एक त्रिभुज ये है, ये, इसके नामकरण मान लीजिए मैंने कर दिया ए बी सी, ठीक है, और एक ट्रायंगल आप और बना लो इधर साइड में समझने के लिए, अभी इसका भी यूज होगा तो आप देखना। इसका नामकरण आप कर लो P Q and R, okay, इतना समझ में आया ना आपको। अब आप ध्यान दो कैसे क्या करना है, समझने की कोशिश करो भाई। विकास कुमार का है को मुंह बना रहे हो चार तरफ को यार, चलो जल्दी इसको करो। मैं सामने से थोड़ा सा इधर हो जाता हूँ, उधर परछाई पड़ती ना, आप देखते हो मैं उधर खड़ा रहता हूँ, थोड़ा उधर कम दिखता है ना, है ना। हाँ तो अब इसमें हम लोग क्या देखेंगे, देखो यहाँ पे पहले मतलब की चीज़ समझो। बड़े कोण की सामने की भुजा हमेशा बड़ी होती है, ये पहला रूल है। मतलब इसमें जो समझना है, असमानताएं जो है वो चीज़ समझो। लिखो angle opposite to longer side is larger, ठीक है, लिखो एंगल, इंग्लिश मीडियम वाले लिख लेना अपना, बोलने से ही मतलब है ना। क्या लिखोगे, angle opposite, angle opposite to longer side is larger. देखो पहले मतलब समझो, कहने का ये मतलब है, अ, कि जो बड़े कोण की सामने की भुजा है वो हमेशा बड़ी होती है। अब इसमें अगर आप अनुमान लगाओ तो सबसे बड़ा कोण कौन होगा भैया, ये लेटा हुआ है, ये 90 से अधिक है, ये 90 से अधिक है ना, हम मान लेते हैं ये लगभग मान लो 120 से आसपास होगा ना। और ये कोण हमेशा क्या होगा भाई, ऐसी स्थिति में जैसा दिख रहा है ये छोटा होगा, और ये भी क्या होगा बच्चा, छोटा होगा। यानी सबसे बड़ा कोण क्या होगा यहाँ पर, सबसे बड़ा कोण क्या होगा यहाँ पर, हमारा कोण भी सबसे बड़ा कोण होगा, ठीक है। तो इस त्रिभुज में अगर कहा जाए कि सबसे बड़ी भुजा कौन सी है, तो सबसे बड़ी भुजा कौन सी है, तो बताओ कौन सी है भैया, सबसे बड़ी भुजा ये कोण के सामने की भुजा, यानी बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ी होती है। यानी कोण जो बी है इसके सामने की भुजा ए सी है, तो इसकी सबसे जो बड़ी भुजा होगी क्या होगा, याद कर लो इसको, समझ लो बस, याद नहीं करना, लिखना भी नहीं, केवल याद रखो बस, या फिर लिख लो अपने हिसाब से जैसे भी मैं समझा दे रहा हूँ। बाद में आप इसको वीडियो दोबारा देखना, अभी जब लाइव खत्म हो जाएगा अपने दिमाग लगा के खुद से लिख लेना कैसे लिखना है, ठीक है। तो बड़ी भुजा क्या हो जाएगी, ए सी, और इसमें बड़ा कोण क्या हो जाएगा, बी, ठीक है, समझ गए ना। ये पहला हो गया इसमें कॉन्सेप्ट। इसी तरह से छोटे कोण के सामने की भुजा हमेशा क्या होगी, छोटी होगी, ठीक है। छोटे कोण के सामने की भुजा हमेशा क्या होगी, छोटी होगी, ये चीज भी आप समझ लो। इसमें सबसे छोटा कोण आपको कौन सा दिख रहा है भाई, जो भी होगा, अगर ये कोण सबसे छोटा है, देखो यहाँ पर मैंने नापा तो है नहीं, जैसे कि मैं मान लो अंजाद के लिख देता हूँ, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 ही होता है, 60 बचा है, तो मान लो ये 40 है और ये 20 है, ऐसा नहीं कि बड़ा बड़ा लिख दोगे बड़ा बड़ा के, ठीक है। तो सबसे छोटा कोण क्या है, ए है, सबसे छोटा कोण ए है। तो भैया अगर कहा जाए इस त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा क्या होगी, तो आप बिना कुछ लगाए बिना कुछ हल किए बता देना कि अगर इन तीनों त्रिभुजों में ये कंडीशन है, ये 120 है, ये 40 है, 20 है, तो इसमें सबसे छोटी भुजा बीसी होगी। क्या होगी, बीसी सबसे छोटी भुजा होगी। इसके लिए कारण क्या होगा, इसके लिए ये कारण होगा कि किसी भी, अ, जो त्रिभुज में सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ी होती है और सबसे छोटे कोण के सामने की भुजा सबसे छोटी होती है। ये दिया नहीं रहेगा आगे के सवालों में, तुम लोग को याद रहना चाहिए, ठीक है। ये हो गया। आगे देखो, ये तो मैंने पढ़ा दिया, आगे क्या था, हाँ जैसे अभी आपने पढ़ा उसी का जस्ट अपोजिट, उसी का जस्ट अपोजिट, जस्ट अपोजिट क्या कहता है कि किसी भी त्रिभुज में, किसी भी त्रिभुज में जो सबसे बड़ी भुजा है, सबसे बड़ी भुजा, उसका अपोजिट एंगल हमेशा सबसे बड़ा होगा। क्या होगा, सबसे बड़ा होगा। यानी त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा का अपोजिट एंगल, अपोजिट मीन्स होता है सामने का। जैसे आपने सुना होगा, आ, कहते हैं वो मान लो Mohit mobile dot com opposite to Canara bank, ऐसे लिखा होता है ना, मतलब केनरा बैंक के सामने। अपोजिट का मतलब ये होता है जैसे हम कैमरे के अपोजिट हैं, कैमरा उधर है हम इधर हैं, समझ गए ना। तो जो सबसे बड़ी भुजा इसमें क्या है, पी आर है, अ, सबसे बड़ी भुजा पी आर है। तो मुझे ये बताओ बच्चा आप लोग, फिर इसमें सबसे बड़ा कोण कौन होगा, बिना नापे बिना किसी रूल के बताओ, आंख बंद करके चलो बताओ क्या, क्या होगा। हाँ सम्मुख, बिल्कुल ठीक है, सही कहा आपने। हाँ कोण क्यू, बिल्कुल क्या होगा, एंगल क्यू, यानी सबसे बड़ी जो भुजा है पी आर, उसके सामने का जो कोण होगा क्यू, वो सबसे बड़ा होगा। क्यों?
अभी जो मैंने बताया स्टार्टिंग में आपको शुरू किया तो बताया ना, वैसे ही, ठीक है। उसी तरह से आप ये भी याद कर लो, सिर्फ आप याद कर लो बस कि सबसे छोटी भुजा के सामने का कोण सबसे छोटा होगा। इसमें देखो नाप लो सबसे छोटी भुजा कौन है। मान लो कि ये सबसे छोटी भुजा है, इसको मैंने मान लिया ये, ये सात सेंटीमीटर है, ये नौ है और ये आठ सेंटीमीटर है। तो ऐसी स्थिति में सबसे छोटी भुजा क्यू आर बन रही है, तो क्यू आर के सबसे जो छोटी भुजा इसके सामने का कोण पी, ये सबसे छोटा होगा। तो याद रखना ये क्या है, सबसे छोटा कोण है। इसको चाहे तो आप लोग अपने हिसाब से लिख लो और चाहे तो फिर ना लिखो, लेकिन आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। ये त्रिभुज की असमानताएं हैं, ये त्रिभुज की क्या है, इनइक्वलिटीज हैं, ठीक है, समझ गए ना। यानी किसी भी जो त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा के सामने का कोण सबसे बड़ा होगा, ठीक है, जैसे यहाँ पर मैंने बताया सबसे बड़ी भुजा के सामने का कोण सबसे बड़ा होगा, सबसे छोटी भुजा के सामने का कोण सबसे छोटा होगा, सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा सबसे बड़ी होगी और सबसे छोटे कोण के सामने की भुजा सबसे छोटी होगी। यही चार बातें आप सीखे हो इस चित्र से, है ना। आपकी ये क्लास लाइव होती है हर दिन यूट्यूब पे, बिल्कुल फ्री होती है। कब होती है? शाम को सात बजे से आठ बजे के बीच। लेकिन अगर बच्चों की संख्या ये पचास साठ रहेगी तो ये क्लास पूरे एक घंटे लाइव चलेगी, सात से आठ। लेकिन आप लोगों की संख्या पच्चीस तीस के लगभग रहती है, इसलिए ये क्लास सिर्फ आधे घंटे चलती है भाई। आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को लेके आओ, अपने साथियों लोग को भी शेयर करो, उनको भी बोलो, वो भी पढ़ें। एक दिन कम से कम देखें तो। अगर एक दिन कोई भी पूरा क्लास देख लेगा तो समझ में आने की पूरी गारंटी होती है, लेकिन वो एक दिन ईमानदारी से देखे तब ना, ठीक है। एक दिन आप सिर्फ और सिर्फ ला के दिखाओ, बस एक दिन ला के दिखाओ, उसके बाद दोबारा वो खुद ही आएंगे देखने। आप लोग ये बताओ कौन कितने बच्चों को लेके आ रहा है भाई, बताइए। विजय ठाकुर, आप कितने लोगों को लेके आएंगे? हैं कोई भी पढ़ने वाले? सभी बच्चे जवाब दो। प्रिंस पटेल, रामफूल गौड़, किरण मौर्य, लील चंप, बहुत अजीब सा नाम है यार लील चंप तुम्हारा तो। Sakshi Mishra, Chhotu, Dinesh Soni, Angel study, Zameer Ansari, Ayush, Rohit, Vikas. लिखने को तो यार तुम लोग बड़ा लंबी लंबी गिनती लिखते हो, कोई बता रहा बारह, कोई ग्यारह, कोई अठारह, मतलब इतने बच्चे लेके आओगे भी, क्लास देखेंगे भी कि बस वैसे बता दिए हो? सर CLASS9TH का स्टूडेंट नहीं है हमारे पास, इलेवन का स्टूडेंट है ओनली। रोहित जी फिर आप इसको क्लास को क्यों देखते हो भैया? टाइम ना वेस्ट करो। अगर आप इलेवेंथ में पढ़ते हो तो आप इलेवेंथ का पढ़ाई करो। हाँ ये अगर आपको बेसिक सीखना है तो फिलहाल ज़रूरी तो है, लेकिन आपको अपना ज़रूर पढ़ना है।
ठीक है, तो आज की क्लास हम यहीं पर एंड करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को पूरी क्लास देखने के लिए, दिल से प्रेम पूर्वक शुक्रिया। अगली क्लास फिर से रात्रि 8 बजे से होगी, टेट सीटेट सुपर टेट वालों के लिए चैनल नंबर 2 पर होगी, PVRstudy 2.0 पर। आप लोग जरूर देखिएगा। अगर इसमें से कोई है टेट सीटेट वाला, या फिर आपके घर में कोई भैया दीदी, अ, अंकल आंटी या भाभी वगैरह कोई भी अगर टेट सी टेट कर रही तो उनको बता दीजिए, वो PVRstudy 2.0 channel पे रात्रि के 8 बजे से मैथ की क्लास देख सकते हैं। ठीक है, आप लोग जैसे नाइन टेंथ में हैं तो आपके घर में अगर कोई है जो टीचर की भर्ती की परीक्षा दे रहा है, टेट सी टेट सुपर टेट कोई भी, उनकी क्लास रात 8 बजे से होगी मैथ की, बिल्कुल शून्य से हाई लेवल तक। तो आप सभी को एक बार फिर से दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी अपने साथियों को शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को लेके आइए। उसके बाद फिर से हम मिलते हैं अगली क्लास में कल इसी टाइम, ठीक है ना। बंद करें फिर, चलिए।